Hi guys, M M medicine knowledge channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको R Cinex capsule के बारे में बताऊंगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, R Cinex capsule two combination से बना हुआ है। फर्स्ट Rifampin साढ़े चार सौ एम जी और सेकेंड Isoniazid तीन सौ एम जी से बना हुआ है। सो गाइस, इस दवाई का प्रयोग मुख्य रूप से ट्यूबरकुलोसिस अर्थात टीबी और कुष्ठ रोग के इलाज में किया जाता है। सो गाइस, अब मैं इसके साल्ट के बारे में बताऊंगा। Rifampin साल्ट कैसे काम करता है। Rifampin एक एंटीबायोटिक है। ये डीएनए निर्भरशील आरएनए पॉलीमरेज नामक एक बैक्टीरियल एंजाइम की गतिविधि को रोकने का काम करता है, जिससे बैक्टीरिया को नष्ट करके टीबी और कुष्ठ रोग में आराम पहुंचाता है। और Isoniazid साल्ट कैसे काम करता है? Isoniazid एक एंटीबायोटिक है। ये टीबी रोधी ड्रग्स के ग्रुप में आता है। ये टीबी रोग पैदा करने वाले बैक्टीरिया माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की वृद्धि को रोक देता है, जिससे टीबी के इलाज में आराम पहुंचता है। सो गाइस, इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि उल्टी, उबकाई, बुखार, पसीना आना, पेशाब का पीला होना हो सकता है। इस प्रकार कोई समस्या हो तो अपने डॉक्टर को बताएं। सो गाइस, इस दवा को लेने से पहले कुछ सावधानियां बताएं बरतनी चाहिए, जैसे कि लीवर किडनी डिजीज़ वाले पेशेंट और गर्भवती महिलाएं और इस्तेमाल करवाने वाली महिलाएं इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। सो गाइस, डोज के बारे में बात करें तो Rifampin दस एम जी पर के जी के हिसाब से दे सकते हैं दिन में एक बार, और Isoniazid दस एम जी पर के जी के हिसाब से दे सकते हैं दिन में एक बार। So guys, R Cinex capsule adult patient को दिन में एक बार देना है, लेकिन ध्यान रहे ये दवाई फिक्स टाइम में देना होता है, रोज़ खाना खाने से पंद्रह मिनट या तीस मिनट पहले। सो गाइस, आपको इन्फॉर्मेशन कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिए, और इस दवाई को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। धन्यवाद।